नमस्कार, मैं Dr. Rajneesh कुमार आप सभी का एक बार फिर से हार्दिक स्वागत करता हूं और उम्मीद करता हूं कि UGC NET जून 2024 की तैयारी आपकी अच्छी चल रही होगी और आखिरी दौर में आप अपने मजबूत मनोबल के साथ इस एग्जाम में जाने की तैयारी में लगे होंगे। और इसी प्रयास में लगातार हमने कुछ लंबी वीडियोज आप सभी के सामने प्रस्तुत की थी। उम्मीद है कि उसे आप लोग अच्छे से देख रहे होंगे और रिवीजन भी कर रहे होंगे और अपने नोट्स को आप लोग अच्छे से उसको सीरियल वाइज या फिर जिसको मैं बोलूँ सुव्यवस्थित ढंग से रखे होंगे और लगातार उसको रिवाइज कर रहे होंगे और कुछ नई नई चीज़ों को भी उसमें ऐड करते हुए, जोड़ते हुए एग्जाम के पहले तक पूरा सिलेबस को कवर करने की कोशिश कर रहे होंगे। अभी हाल ही में मैं यात्रा में गया हुआ था तो कुछ अभी नई चीज़ें आप सभी को नहीं मिल रही थी, फिर भी मेरी कोशिश थी कि किसी न किसी बहाने आप सभी से जुड़ा जाए। तो आप सभी से जुड़ने के लिए मैं कम्युनिटी सेक्शन का प्रयोग हमेशा करता हूँ। उसमें हमने कुछ प्रश्नों को डाला हुआ था और वो सभी प्रश्न UGC NET हिंदी कहानी से जुड़े हुए थे और उसमें ढेर सारे विद्यार्थी सहभागिता किए, उसमें जुड़े और प्रश्नों के सही जवाब दिए। तो हमें एक तरीके से जून 2024 एग्जाम के ओपिनियन पोल, अगर मैं चुनावी भाषा में कहूँ तो उसका पता चला कि कितने विद्यार्थियों से आप सभी का मुकाबला है। क्योंकि जब हम कई बार परीक्षाओं की तैयारी करते हैं तो हमारे दिमाग में एक तरफ सिलेबस रहता है, दूसरे तरफ हमारे नोट्स रहते हैं, तीसरे तरफ वो भीड़ रहती है जिससे कि हमारा मुकाबला रहता है। तो आपके मन मस्तिष्क में कई बार जरूर उथल-पुथल ये आ रही होगी कि शायद मेरी तैयारी उस तरीके से है कि नहीं, या फिर मैं इस एग्जाम में Qualify हो पाऊंगा कि नहीं और उस भीड़ से लड़ पाऊंगा कि नहीं। ये सारे सवाल आपके मन में आ रहे हैं, तो इस पर भी हम बात करेंगे। साथ में हम बात करेंगे कि आपके मन में आ रहा होगा कि आखिरकार हम कितने प्रश्नों को सही करेंगे तो इस एग्जाम में Qualify हो जाएंगे, और अंतिम दौर में अगर हमें तैयारी फास्ट करनी है तो किन-किन बिंदुओं को ध्यान में रखना चाहिए। ये तीन पॉइंट हैं जिस पर कि हम चर्चा करेंगे और साथ में कम्युनिटी सेक्शन में हम जिन प्रश्नों को पूछे थे उन प्रश्नों पर भी बात करेंगे और साथ में उस ओपिनियन पोल के हिसाब से बताएंगे कि आप इस भीड़ में कहाँ पर हैं। तो मुख्य तौर पर हम देखें तो जिस भीड़ की बात की जाती है और उसको मैं देखता हूँ कि तीन तरीके की भीड़ होती है। एक भीड़ होती है जो कि फॉर्म भर दी है और वो जाकर बस एग्जाम देने के लिए जाती है, अनुभव लेने के लिए जाती है, तो उससे आपका बिल्कुल मुकाबला नहीं है।
दूसरी भीड़ है जो कि सीरियसली एग्जाम की तैयारी कर रही है और ऑलरेडी एक दो बार इस एग्जाम में बैठ चुकी है, कुछ नेट क्वालिफाइड हो चुके हैं और कुछ जेआरएफ के लिए दोबारा इस फॉर्म को भरे हुए, उससे आपका मुकाबला है। तीसरी भीड़ है जो कि अभी बदले हुए पैटर्न या फिर आ, मैं कहूँ जो एडमिशन प्रोसेस है पीएचडी को लेकर, इस बार भीड़ पीएचडी वालों की भी इसमें है, तो उससे भी आपका मुकाबला है। तो खास तौर से सीरियस विद्यार्थी और पीएचडी में एडमिशन लेने वाले विद्यार्थियों से आप सभी की भीड़ है, तो उससे आपको मुकाबला करना है। अगर आप फॉर्म भरे हुए हैं तो निश्चित तौर पर इस एग्जाम में आप जाइए, बैठिए, एग्जाम को बिल्कुल छोड़ना नहीं है कि हमारी तैयारी अधूरी है, जब तैयारी पूरी होगी तभी हम इस एग्जाम में बैठेंगे। तो ये मानकर चलिए कि तैयारी कभी पूरी नहीं होती है, आधी अधूरी तैयारी में ही ढेर सारे विद्यार्थी Qualify हो जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए जो भी आपने पढ़ा है, कम से कम इस चैनल से आप जुड़े हैं तो आपकी तैयारी मैं अधूरी नहीं मानूँगा, बल्कि ये मानूँगा कि आप परीक्षा में बैठने लायक हैं। वो खुद आप अपने से पूछिए कि मैंने इस परीक्षा के लिए कितनी तैयारी की है और इसमें हम Qualify हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे। तो कहूँगा कि भीड़ से आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है, आप अपने क्षमता को पहचानिए और इस एग्जाम में निश्चित तौर पर जाइए। दूसरी बात आती है कि इस एग्जाम में हम कितने प्रश्नों को हल करेंगे तो Qualify हो जाएंगे। तो जैसा कि आप जानते हैं कि पेपर वन और पेपर टू दोनों को मिलाकर आपको 150 प्रश्न मिलेंगे, जिसमें कि निगेटिव मार्किंग नहीं है। तो इसका मतलब है कि 150 सवाल आपको टच करने, उसमें से आप अपने अनुसार जितना सही करें और तुक्कों के आधार पर, अनुमानों के आधार पर जितना सही करें, सब आपके फेवर में, कोई माइनस मार्किंग नहीं है तो कोई नंबर कटेगा नहीं। तो मोटे तौर पर 150 क्वेश्चन में आप ये मानकर चलिए कि पंचानवे से लेकर 100 प्रश्न अगर आप करते हैं, उसके टच में है, तो निश्चित तौर पर इस परीक्षा में आप Qualify हो जाएंगे। अब आपके मन में आ रहा हो कि क्या कैटेगरी वाइज भी पंचानवे से 100 तक ले जाना है। मोटे तौर पर मैं बात करूंगा कि जो औसतन आप ये टारगेट करके जाइए, किसी भी आप कैटेगरी में है तो ये मानकर मत चलिए कि मुझे कम मेहनत करना है। मेहनत सबको उतना ही करना है, जितना आप उच्चतम स्तर का मेहनत करेंगे उतना ही आपके लिए फायदा होगा। तो पंचानवे से लेकर 100 तक की कोशिश कीजिए आप, कितने प्रश्नों को हमें वहां पर सही करके आना है। जहां तक मैं बात करूं हिंदी विषय की, तो हिंदी विषय में कुल 100 प्रश्न होंगे, तो ये मानकर चलिए कि 70 से 75 प्रश्न एकदम से आप सही करने की कोशिश कीजिए, ठीक है। और पेपर वन में आप 25 से 30 क्वेश्चन सही करने का प्रयास कीजिए। तो औसतन आप अपने दिमाग में 100 प्रश्न ध्यान में रखिए कि 100 तक हमें टच करना है, यानी कि शतक लगाना है। क्योंकि मैंने कई कमेंट्स देखा जिसमें कि विद्यार्थियों ने पूछा कि इस एग्जाम में कितने प्रश्न हम सही कर लेंगे तो Qualify हो जाएंगे। तो ये मानकर चलिए कि 100 के आसपास में आप जरूर प्रश्न सही करके आइए, ठीक है। बाद में आप कैटेगरी वाइज ही रहेंगे तो उसका आपको फायदा मिलेगा, आप नेट ना होकर जेआरएफ हो जाएंगे, पीएचडी में एडमिशन हो जाएगा। तो इसलिए अपना जो लक्ष्य है थोड़ा सा उसको ऊपर करके ही रखिए। अब बात करते हैं कि आखिरी दौर में अगर आप चाहें कि किन किन टॉपिक्स को हमें पढ़ना चाहिए, ध्यान देना चाहिए, तो मैं देख रहा था दिसंबर 2023 और उसके पहले के जितने भी एग्जाम हुए थे, तो यूनिट वाइज न्यूनतम चार प्रश्न और अधिकतम तेरह चौदह प्रश्न पूछे जा रहे हैं। किसी इकाई से चार प्रश्न पूछ लिए जा रहे हैं, किसी इकाई से बारह तेरह प्रश्न पूछ लिए जा रहे हैं। जैसे भाषा विज्ञान से अधिकतम पांच प्रश्न पूछे जा रहे हैं, इतिहास यानी यूनिट टू से लगभग बारह तेरह क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, साहित्य शास्त्र यानी यूनिट तीन से सवाल पूछे जा रहे हैं पांच से दस के बीच में, ठीक है। वैचारिक पृष्ठभूमि से सवाल पूछे जा रहे हैं पांच क्वेश्चन के आसपास में। इसके बाद यूनिट पांच से लेकर यूनिट दस तक का बड़ा रोल है, ठीक है। इसमें कभी उपन्यास से बारह तेरह क्वेश्चन आ जा रहे हैं, कभी कहानी से बारह तेरह क्वेश्चन आ जा रहे हैं, कभी नाटक से दस बारह क्वेश्चन आ रहे हैं, कभी निबंध से दस क्वेश्चन आ जा रहे हैं, कभी आ, यूनिट दस यानी अन्य गद्य विधाओं से आठ दस क्वेश्चन आ जा रहे हैं। तो पांच से दस तक यूनिट को आपको टेक्स्ट के रूप में पढ़ना है और उसमें आपको डबल मेहनत करनी है। एक तो नोट्स पढ़ने हैं और बार बार आप अपने पास टेक्स्ट बुक रखें तो उसमें देखते रहना है, क्योंकि एक बार पढ़ेंगे दो बार पढ़ेंगे प्रश्न कहीं से भी बनाकर पूछे जा सकते हैं, जिसका कि हम यहाँ पर देखेंगे। अभी कहानी में हमने एक, एक तरीके से आ, पोल ही किया है। पोल का मतलब हमने एक तरीके से यहाँ पर रिसर्च टाइप का किया है कि आखिरकार जो भी विद्यार्थी मुझसे जुड़े हुए हैं वो किस तरीके से अपनी तैयारी को कर रहे हैं। तो ये चीज़ एक ध्यान में रखिए कि औसतन जो सवाल पूछे जा रहे हैं चार से लेकर तेरह चौदह क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं हर यूनिट से, ठीक। तो अब आप अपने दिमाग में लाइए कि आपका कौन सा यूनिट कमजोर है और कौन सा अच्छा है, ठीक है। तो आप समय रहते हुए उस पर काम करना शुरू कर दीजिए। जहाँ तक इस चैनल की बात है तो मैंने यूनिट पाँच से लेकर यूनिट दस तक काफ़ी मेहनत किया हुआ है, भाषा विज्ञान पर मेहनत किया है, साहित्य शास्त्र पर मेहनत किया हुआ है, वैचारिक पृष्ठभूमि पर भी आपको काम भर मैटर मिल जाएंगे। और मेरा प्रयास आगे रहेगा कि जो भी बचे हुए दस दिन हैं उसमें आपको हर यूनिट से पाँच पाँच प्रैक्टिस सेट मैं ला दूं, यानी कि लगभग मैं कोशिश करूंगा कि तीस से पैंतीस प्रैक्टिस सेट आपके आ, मतलब पर डे दो दो प्रैक्टिस सेट आ जाए, ठीक है। तो एकदम से आप मज जाएंगे, एकदम से आपका रिवीजन हो जाएगा, एकदम परीक्षा में बैठने लायक हो जाएंगे। एक चीज़ आपको और ध्यान में रखना है कि आपके सिलेबस में जो भी छोटी रचनाएं दी गई हैं, चाहे वो कविता में हो, चाहे कहानी में, चाहे उपन्यास में, चाहे निबंध में, चाहे नाटक में, चाहे अन्य गद्य विधाओं में, छोटी रचनाओं को इग्नोर नहीं करना। जैसे बकरी नाटक हो गया, ठीक है, एक और द्रोणाचार्य नाटक हो गया, या फिर संस्कृति और सौंदर्य करके निबंध है। यानी कहने का मतलब है कि जो छोटी रचनाएं हैं उनको इग्नोर करके नहीं जाना है। कई बार मैंने देखा है कि वहीं से सवाल सीधे सीधे पूछ लिए जा रहे हैं। हम ध्यान लगा रहे हैं बड़ी रचनाओं पर, लेकिन सवाल छोटी रचनाओं से पूछ लिए जा रहे हैं। तो छोटी चीज़ों को हमें कवर करने में ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, आराम से कवर कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि अनुभवों के आधार पर पिछले साल के क्वेश्चन पेपरों को देखने के बाद ये आया कि छोटी रचनाओं को हमें छोड़कर आगे नहीं बढ़ना। तो ये कुछ मोटी बातें थी जिनको कि मुझे लगा कि आपको समय रहते हुए बता दूं। बहुत सारी चीज़ें आप अपने से जानते हैं, आप अपने से मंथन करते हैं तो चीज़ों को समझ जाते हैं। अभी हाल ही में मैं इलाहाबाद गया हुआ था, तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय के एक विद्यार्थी से मेरी मुलाकात हुई, तो उन्होंने कहा कि सर हमने पेड कोर्स लिया हुआ है, फिर भी आपके चैनल को हम देखते हैं और काफ़ी वहाँ पर मैटर मिलता है। और दो बार से एग्जाम मैं दे रहा हूँ, लेकिन Qualify अभी नहीं हो पा रहा हूँ। इस बार उम्मीद मैं करता हूँ कि हो जाऊँगा। तो इनके जैसे ढेर सारे विद्यार्थी हैं जो कि पेड कोर्स इधर उधर लिए हुए हैं, लेकिन यहाँ से उनको बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि उनके मनोबल को बढ़ाने में, उनके उत्साह और ऊर्जा को बढ़ाने में काम करती होंगी, मुझे ऐसी उम्मीद है। ठीक है, तो ये तो मोटी-मोटी बातें थी, आप ध्यान में रखिए। अब हम बात करते हैं कि जो हमने प्रश्न पूछा था अब वो तीन चार कहानियों के ऊपर आधारित था, क्योंकि मैं ट्रेन में बैठा हुआ था और मुझे लगा कि इसी पर मैं वर्क करता हूँ और कुछ सवाल भेजता हूँ। तो मैंने यहाँ पर भेजा। यहाँ पर आप देख रहे हैं पहला प्रश्न है कि देखते नहीं यह रेशम से कढ़ा हुआ सालू, इस कथन में सालू का अर्थ है। तो हमारे बहुत सारे विद्यार्थी कमेंट किए, अभी मैं कमेंट करूंगा तो फिर आप इसको मैनेज नहीं कर पाऊंगा, इसलिए कमेंट आप जान जाइए कि जो जो किया होगा वो खुद समझ जाएगा कि हमने किया है इसमें। बाकी प्रश्न को देखिए आप कि ये पूछा गया कि इसमें सालू का अर्थ क्या है, तो हमने बताया कि साड़ी है, सूट है, ओढ़नी है, रुमाल है। यानी ये जितने भी ऑप्शन दिए गए ये हल्के ऑप्शन नहीं है। जब तक आप उस कहानी को ठीक से नहीं पढ़े रहेंगे तब तक नहीं बता पाएंगे। तो ढेर सारे विद्यार्थी हमारे बताए कि सालू का अर्थ है ओढ़नी, जिसको कि हम दुपट्टा भी कहते हैं। ठीक है, तो ओढ़नी, सालू का मतलब है ओढ़नी। और ये कथन लिया गया है उसने कहा था कहानी से। जब लड़का और लड़की आपस में बात करते हैं और बार बार लड़का बोलता है कि तेरी कुड़माई हुई है, यानी कि मंगनी हो गई है। और ये मंगनी शब्द जिससे आप प्रेम करते हैं और वो बोले कि मेरी मंगनी हो गई है, तो दिल पे क्या चोट पहुंचती है, ये वो सभी प्रेमी समझ सकते हैं जो कि इस चोट को समझे होंगे या फिर जिनके साथ ये हुआ होगा। बाकी के पास तो हंसने के अलावा कुछ नहीं हुआ होगा। तो यहाँ पर सालू का अर्थ है ओढ़नी, रेशम कलर की रेशमी ओढ़नी। ठीक है, तो ये उसने कहा था कहानी से है।
इस प्रश्न का जवाब 91 परसेंट लोगों ने दिया, यानी कि 9 परसेंट अभी क्या है, कंफ्यूज है। क्योंकि ये एक तरीके से टेक्निकल था, क्लिक करना था, तो कई बार क्लिक करने में हम गलती भी कर देते हैं, ठीक है। तो इक्यानवे परसेंट यानी कि 9 परसेंट लोग अभी उसने कहा था कहानी को ठीक से नहीं पढ़े, फिर भी अच्छी खासी संख्या है कि उसने कहा था कहानी को लोग पढ़े हुए हैं, ठीक। तो इसका आप ध्यान में रखिए, मैं भी ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्योंकि मैंने देखा है कि कम्युनिटी सेक्शन में जो भी मैंने प्रश्नों को पूछा है सीधे सीधे परीक्षाओं में आ गए। मुझे याद आता है कि एक बार मैंने प्रश्न पूछा था, राग दरबारी से रिलेटेड एक क्वेश्चन था, वैद्य जी का संबंध किस कहानी से है, आ, किस उपन्यास से है, सीधे सीधे यूपी हायर एजुकेशन में सवाल पूछ लिया गया था और मुश्किल से 10-15 दिन पहले मैंने इसको कम्युनिटी सेक्शन में डाला, ठीक है। तो इन प्रश्नों को आपको अपने आप ये मानकर चलिए कि एग्जाम में सहायता ही पहुंचाएंगे और आपकी तैयारी का एक मूल्यांकन भी हो जाएगा, ठीक। तो सालू का अर्थ आप जान गए कि ओढ़नी है। दूसरा प्रश्न था कि तेरी कुड़माई हो गई, इसमें कुड़माई का अर्थ तो मंगनी, शादी, दोस्ती, झगड़ा, ये सब यहाँ पर ऑप्शन दिए गए थे। लगभग 92 परसेंट विद्यार्थियों ने इसका सही जवाब दिया कि कुड़माई का अर्थ अगर आप पंजाब में देखेंगे अमृतसर इलाके में तो उसका मतलब होता है मंगनी। कुछ विद्यार्थियों ने हमें यहाँ पर बता भी दिया कि इंगेजमेंट कर सकते हैं या फिर सगाई, सगाई हो गई, ठीक। तो कुड़माई का अर्थ क्या हो गया, मंगनी। अगला प्रश्न है कि उसके बालों और इसके ढीले सुथने से जान पड़ता था कि दोनों सिख हैं, यह कथन किस कहानी से संबंधित है? अमृतसर आ गया, उसने कहा था, सिक्का बदल गया, परिंदे। तो देखिए ये बड़ा कांटे का मुकाबला इस प्रश्न में रहा ऑप्शन के बीच में, और हमने जानबूझ कर दिया था क्योंकि यहाँ पर जो सिख शब्द है इससे लग रहा होगा कि ये अमृतसर आ गया से इसको लिया गया, लेकिन 38 परसेंट विद्यार्थियों ने इसका जो सही जवाब था यहाँ पर उसने कहा था दिया हुआ है। तो यानी अगर आप उसने कहा था कहानी को केवल एक दो बार पढ़े होंगे तो इस प्रश्न का जवाब देना आपको मुश्किल हो सकता है। हाँ, लेकिन जो एक ही बार पढ़ा है और अच्छे से पढ़ा है तो इस चीज को जान जाएगा। तो सिख का मतलब केवल अमृतसर से नहीं बल्कि उसने कहा था कहानी की जो भी पृष्ठभूमि है उसी इलाके की है लगभग, ठीक। तो ध्यान में रखिए उसके बालों और इसके ढीले सुथने से जान पड़ता था कि दोनों सिख हैं, यानी बनावट से पता चल जाता था कि ये किस कम्युनिटी से हो सकते हैं। तो सही जवाब है उसने कहा था। अड़तीस परसेंट विद्यार्थियों ने इसका सही जवाब दिया है। उनसठ परसेंट विद्यार्थी यहाँ पर एक तरीके से भ्रमित हो गए हैं, या फिर मैं बोलूं तो गुगली के शिकार हो चुके हैं, एलबीडब्ल्यू हो गए हैं। और जितने भी ऑप्शन मैंने दिया है सभी आप देखेंगे कि पंजाब के इलाके से जुड़े हुए, यानी उसी उत्तर भारत से ही जुड़े। अगला प्रश्न है, उसने कहा था मैं वह अपने मामा के केश धोने के लिए क्या लेने आया था?
कहानी में बताया गया है कि वो जो लड़का है, यानी इस कहानी का नायक है, वो अपने मामा के केश धोने के लिए दुकान पर गया हुआ है। क्या लेने गया है? साबुन, शैम्पू, दही, तेल। अब मान लीजिए आप एग्जाम में चले गए, आप एक अक्षर भी नहीं पढ़े, तो आपको लगेगा कि साबुन लेने गया होगा, या फिर एक कदम आगे बढ़कर जाएंगे तो ये होगा कि शैम्पू लेने गया होगा। लेकिन पहले जमाने में बालों को दही से भी धुला जाता था। सही जवाब हो गया। 92% विद्यार्थियों ने बताया कि दही लेने गया था। इसका मतलब वो कहानी पढ़ेंगे। और इसमें जो 9 कमेंट किए हैं बच्चे, इसमें कुछ ने तो बता दिया कि कितने पैसे का दही लिया है, 2 रुपए का दही लिया था शायद, तो यहाँ पर बता दिए। ठीक है, कमेंट मैं इस समय ओपन नहीं कर पाऊंगा क्योंकि ये स्लाइड चेंज हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर आप ध्यान में रखिए, केश धोने के लिए क्या दही लेने गया। अगला प्रश्न है कि अमृतसर के बम्बू कार्ट वालों का संबंध किस कहानी से है? अगर आप दिसंबर 2023 के क्वेश्चन पेपर को आप देखेंगे तो यही प्रश्न थोड़ा सा घुमा कर आया था कि किस बम्बू कार्ट की चर्चा की गई है, तो इसमें स्थान का नाम दिया गया, लेकिन हमने प्रश्न को चेंज कर दिया। इसका मतलब है कि न सिर्फ यहाँ पर हम प्रश्न बनाते हैं बल्कि पिछले साल के क्वेश्चन पेपर को देखते भी हैं। हालांकि मुझे ये सब परीक्षाएं पास किए हुए एक दशक हो गए, ठीक है, लेकिन आप इस इन परीक्षाओं से जुड़ते रहना, इनका बार बार मूल्यांकन करना, देखना, ये मेरी हॉबी में, एक रुचि में है कि कैसे चीज़ें बदल रही हैं और हमारी जो पीढ़ी है, जो अनुज है हमारे, वो किस तरीके से परीक्षाओं की तैयारी करें और जाकर सेलेक्ट हो। शिक्षक से ज़्यादा मैं अपने परिवार के रूप में आप लोगों को मानता हूं। आप अगर शिक्षक माने तो ठीक है। तो यहाँ पर प्रश्न में ही बता दिया कि अमृतसर के बम्बू कार्ट, तो प्रश्न में ही जाने कि बम्बू कार्ट कहाँ का है, अमृतसर का है, लेकिन किस कहानी से। तो यहाँ पर देखिए चकमा देने के लिए हमने दो मिलते जुलते कहानियों का नाम दे दिया है। उसने कहा था अमृतसर आ गया, तीसरी कसम परिंदे। तो बम्बू का प्रयोग आप देखेंगे तीसरी कसम में, बम्बू मतलब बांस, ठीक है, अब बांस से बनी हुई जो चीजें होती हैं, उसने कहा था, इसका सही जवाब है। लेकिन विद्यार्थी अमृतसर भी कई लगा दिया अमृतसर को देखकर, कुछ को लगा कि बांस उस की बात तीसरी कसम में की जाती है तो ये हो सकता है, हालांकि इसकी संख्या कम ही है। उनहत्तर परसेंट विद्यार्थियों ने कहा कि ये उसने कहा था कहानी से ये कथन है या फिर ये जो प्रसंग है। ठीक, आगे बात करते हैं। एक हमने यहाँ पर थोड़ा सा प्रयोग किया है, ठीक, प्रयोग ये किया है कि यहाँ पर हमने पूछा कि कानों में कंगना के अंश का सही क्रम है, क्योंकि हमने पिछले साल के क्वेश्चन पेपर को देखा तो उसमें कविताओं का क्रम पूछ दिया है, नाटकों में जो गीत आए हुए हैं उनका क्रम पूछ दिया है। ये तो बहुत ही एक तरीके से चैलेंजिंग है इस तरीके के प्रश्न परीक्षाओं के लिए। ठीक, तो कानों में कंगना का ही हमने एक यहाँ पर उदाहरण दिया ताकि आप कहानी को इस एंगल से भी देखें कि पत्ते शांत थे, संध्या हो चली थी, सुनहरी किरणें सुदूर पर्वत की चूड़ा देख रही थी, आकाश स्वच्छ था, नील उदार सुंदर। ये सभी कथन जो है कानों में कंगना नामक कहानी से लिए गए।
अब इसमें हमें बताना है कि इसका सही क्रम क्या है। तो क्रम देखिए हमने बनाया है यहाँ पर, और लगभग बहत्तर परसेंट विद्यार्थियों ने इसका क्रम सही बताया कि सबसे पहले है आकाश स्वच्छ था, नील उदार सुंदर, फिर पत्ते शांत थे, संध्या हो चली थी और सुनहरी किरणें सुदूर पर्वत की चूड़ा देख रही थी। ठीक, तो यहाँ पर क्या है, या तो इस कहानी को आप अच्छे से पढ़े रहेंगे तब बता पाएंगे, या फिर थोड़ा सा यहाँ पर लक बाई चांस या तुक्का का भी प्रयोग करके सही कर पाएंगे। ठीक है, तो ये एक नमूना है। हमने जैसा कि मैंने बताया कि ये ओपिनियन पोल है कि किस तरीके से प्रश्न आ सकते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, यहाँ पर पूछा गया कि दुनिया का सबसे अनमोल रतन क्या था। दुनिया का सबसे अनमोल रतन कहानी किसके द्वारा है, ये सब आपके दिमाग में आ गया होगा। इस कहानी को मैं पढ़ रहा था तो दो तीन बार मैंने इस कहानी को पढ़ा, फिर इसके बाद पूरा स्टोरी समझ में आई, क्योंकि इस कहानी की जो भाषा शैली आप देखेंगे वो थोड़ी सी उर्दू प्रधान है। ठीक, तो इसमें बताया गया कि आंसू का एक कतरा जो दिल फिगार है, दिल फरेब के कहने से दुनिया का सबसे अनमोल रतन खोजने के लिए चला जाता है, तो उसको अलग-अलग दृश्य दिखाई देते हैं और हर दृश्य में उसको दुनिया का अनमोल रतन दिखाई पड़ता है और वो उसको लेकर उसके पास पहुंच जाता है, दिल फरेब के पास, और उसको लगता है कि शायद मैं अब सफल हो गया। इस कहानी से एक चीज देखना है कि प्रेम को आपको अपने तो सही बताना ही है, साथ में इससे ये सीखना है कि किसी चीज में आपको हार नहीं मानना है, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार नहीं, चार बार नहीं, क्योंकि दुनिया का सबसे अनमोल रतन इस कहानी में तो बताया गया खून का वह आखिरी कतरा जो वतन के हिफाजत में गिरे, लेकिन एक परीक्षार्थी के तौर पर आप हैं तो आपके लिए इस समय दुनिया का सबसे अनमोल रतन है कि वे प्रश्न जो आपके परीक्षा में आ जाए, वो तैयारी, वो आपकी रणनीति जो परीक्षा में काम में आ जाए, वो इस समय दुनिया का सबसे अनमोल रतन है। और वो शिक्षक जो आपकी तैयारी में काम में आ जाए, वो दुनिया के सबसे अनमोल रतन। इस कहानी में क्योंकि ये थोड़ा सा राष्ट्रवादी प्रवृत्ति की कहानी है, क्योंकि वो दौर था जब प्रेमचंद लिख रहे थे तो हमारे स्वाधीनता आंदोलन का दौर, तो इसमें बताया गया है जितने भी यहाँ पर आप देख रहे हैं ऑप्शन, ये आंसू का एक कतरा है वो देखता है वहां पर, मुट्ठी भर राख देखता है जहां पर सती का जिक्र आया हुआ है, और फिर देखता है कि खून का वह आखिरी कतरा जो वतन के हिफाजत में गिरे, लगभग आखिरी लाइन है इस कहानी। ठीक, तो पूछा गया कि उपरोक्त विकल्प के आधार पर सही कूट का चयन कीजिए, तो हमारे पंचानवे प्रतिशत विद्यार्थियों ने इसका सही जवाब दिया है, यानी कि दुनिया का सबसे अनमोल रतन कहानी उन्होंने बहुत अच्छे से पढ़ा। ठीक, इन्हीं लोगों से तो आपका मुकाबला है। अगला प्रश्न है कि पूरब की तरफ एक देश है जिसका नाम हिंदुस्तान है, वहां जा और तेरी आरज़ू पूरी होगी। उपरोक्त कथन किसका अंश है?
अब ये कहानी का अंश दिया गया, राही, उसने कहा था दुनिया का अनमोल रतन परिंदे। ये हमने चार ऑप्शन दिए हैं। अब इसमें लग रहा है कि कोई राही है जो कहीं जा रहा है और कोई उससे इस बात को कह रहा है, तो हमारे एक परसेंट विद्यार्थी इसमें कंफ्यूज हो गए। कुछ को लगा कि हिंदुस्तान की बात आ रही है तो उसने कहा था, हमें भी कुछ युद्ध इत्यादि की बात की गई है, तो हो सकता है कि ये उसने कहा, दो परसेंट विद्यार्थी इसमें हुए, तो ये ज्यादा संख्या नहीं, लेकिन संतानवे प्रतिशत हमारे विद्यार्थी इसको कैच कर लिए। ये अंश जो है दुनिया का अनमोल रतन कहानी से उद्धृत है। ठीक, तो ये अच्छी बात है। अगला प्रश्न है कि तू मोहब्बत का दावा करता है और तुझे इतनी भी खबर नहीं कि मजबूत इरादा मोहब्बत के रास्ते की पहली मंजिल है। दिल फिगार से यह बात किसने कही थी? इस पंक्ति को ध्यान से आपको देखना है कि तू मोहब्बत का दावा करता है और तुझे इतनी भी खबर नहीं कि मजबूत इरादा मोहब्बत के रास्ते की पहली मंजिल है। ये मजबूत इरादा, इसी पर मुझे जोर देना है प्रिय विद्यार्थियों। जहां प्रेम में भी मजबूत इरादे की बात आती है, वहीं परीक्षा में भी आप देखेंगे तो मजबूत इरादे ही होते हैं। कई बार हम देखते हैं कि परीक्षा के दो तीन दिन पहले बच्चे कमेंट्स करते हैं कि मैं बहुत देरी से आपसे जुड़ा, पहले जुड़ गया होता तो मैं ये कर दिया होता, मैं वो कर दिया होता। कुछ का है कि हाँ आप वीडियो बनाते रहे, हाँ मैंने ध्यान से वीडियो को नहीं देखा, शायद देखा होता तो आज Qualify हो जाता। कुल मिलाकर ये जो उदाहरण मैं दे रहा हूँ वो मजबूत इरादों की तरफ मैं संकेत करना चाह रहा हूँ। तो मजबूत इरादे कुछ भी करा सकते हैं अगर आपके अंदर है। दिल फिगार से ये बात किसने कही थी? दिल फरेब, सती होने वाली प्रेमिका, एक बुजुर्ग काला चोर। ये सभी आप देखेंगे तो दुनिया का अनमोल रतन जो कहानी है उसके पात्र है। ठीक है, तो इस कोटेशन के माध्यम से, इस कथन के माध्यम से आप उन पात्रों से भी परिचित हो जा रहे हैं और साथ में आप इसका सही उत्तर भी जान जाएंगे कि जब दिल फिगार खोज में है कि कैसे उसकी प्रेमिका उससे खुश होगी, क्या वो लेकर जाए जिसे पता चले कि वो सच्ची मोहब्बत करता है। इस समय तो सच्ची मोहब्बत यही है कि आप बुके दे दिए, आप टाइम से उपस्थित हो गए, आप अपने पढ़ाई को छोड़कर साथ में इधर उधर समय व्यतीत कर लीजिए तो सच्चा मोहब्बत हो गया। नहीं तो मैंने कई प्रेमों को टूटते हुए देखा है कि तुम्हारे पास तो वक्त ही नहीं है, तुम तो UGC NET की तैयारी कर रहे हो या फिर कर रही हो, तो फिर वहां पर प्रेम टूट जाता है। ये सच्चा प्रेम नहीं होता है। जो सच्चा प्रेम होता है वो आपको आपकी मंजिल तक पहुंचाता भी, ये नहीं कि मंजिल में रोड़ा बन जाता है। मैंने कई बार देखा कि पश्चाताप करते हुए लोगों को कि अगर मैं मजबूत इरादे से तैयारी कर लिया होता तो आज Qualify हो जाता। सिर्फ यहाँ क्वालिफाइंग होना बहुत बड़ी बात नहीं है, आगे ढेर सारे एग्जाम के फॉर्म निकलने वाले हैं UGC NET का, तो जिसका Qualify हो गया वो तो अब अगला कदम देखेगा, वो जेआरएफ नहीं, पीएचडी नहीं, बल्कि असिस्टेंट प्रोफेसर का की राह देखेगा। ठीक, तो ये बहुत लंबी बातें हैं, चीज़ों को समझिए आप।
देखिए, इस प्रश्न के बहाने हमने बहुत मोटिवेट करने की कोशिश की आप लोगों को। इसका जो सही जवाब है वो है एक बुजुर्ग ने कहा था। इक्कीस प्रतिशत, सिर्फ इक्कीस प्रतिशत बच्चों ने इसका सही जवाब दिया है, यानी कि यह प्रश्न कठिन था। और ये मानकर चले कि इस टाइप के प्रश्न इतने ही परसेंट तक लोग सही भी कर पाते हैं। जब आप एग्जाम में जाएंगे तो कठिन प्रश्नों को देखकर आपको हड़बड़ाना भी नहीं है कि अब मैं क्या करूं, मेरी तैयारी तो नहीं हो पाई, पसीना पसीना आप खोज रहे हैं, दूसरे का बोतल उठा के पी रहे हैं, वो बोल रहा है कि ये मैं बोतल लाया हुआ था, इस टाइप से। या फिर बार बार आप बोल रहे हैं कि सर मैं जा रहा हूँ, बाथरूम जाना चाहता हूँ। पेपर के कठिन प्रश्नों को देखकर घबराना ही नहीं, बल्कि महेंद्र सिंह धोनी की तरह एकदम से कूल हो जाना। कूल रहेंगे तो जो आते हुए प्रश्न हैं उनके उत्तर गलत नहीं होंगे। एग्जाम में आपके पुराने और रिवाइज्ड क्वेश्चन गलत नहीं होने चाहिए, उनके उत्तर गलत नहीं होने चाहिए, तभी आप लीड कर पाएंगे। तो इसका सही जवाब क्या था? एक बुजुर्ग व्यक्ति ने कहा था दिलफिगार को, उसका मनोबल बढ़ाया था वो। और ये बात ऊपर वाली बात भी उसने ही बताया था कि उधर जाओगे तो ये तुम्हारा, तुम्हारी आरजू, जो तुम्हारी इच्छा है वो पूरी होगी। अगला प्रश्न है कि तीसरी बार वह प्रेम का पुजारी निराशा के अथाह समुंदर में गोता खाने लगा। उपरोक्त कथन किस कहानी का है? अब इसमें तीसरी बार है, हमने ऑप्शन दिया, उसने कहा था दुनिया का सबसे अनमोल रतन, तीसरी कसम परिंदे। ये जो ऑप्शन दिए गए इन सभी विकल्पों में आप देखेंगे प्रेम जो शब्द है ये कहीं ना कहीं कॉमन है इन सभी कहानियों में, जो कि आप सभी को कंफ्यूज करने के लिए काफी है। और तीसरी बार दिया गया है, यानी कि आप देखेंगे कि दुनिया का अनमोल रतन, अन-, दुनिया का सबसे अनमोल रतन का जो कहानी है, इसमें वो प्रेमी तीन बार उसको वापस लौटाया जाता है। ठीक है, तो ये जो घटनाक्रम है आप देखिए ये जुड़ा हुआ है दुनिया का सबसे अनमोल रतन कहानी से। नब्बे प्रतिशत विद्यार्थियों ने सही जवाब दिया है, यानी कि अच्छे से इस कहानी को पढ़े हुए हैं। ठीक, और बाकी कुछ तीसरी बार को ध्यान रखते हुए तीसरी कसम में चले गए छह प्रतिशत। तो इस तरीके से नहीं पढ़ना है। आगे बात करता हूं, अगला प्रश्न है कि मैं तो बेघर बार मुसाफिर हूं। और आप लोगों को मैं सच्ची बात बताऊं तो जब मैं इस कहानी को पढ़ रहा था, दुनिया का सबसे अनमोल रतन, और उस समय ट्रेन की यात्रा में था, तो अपने को मैंने इसे कोरिलेट किया। तभी मुझे लगा कि केवल कहानी नहीं पढ़ूंगा बल्कि कुछ प्रश्नों को मैं विद्यार्थियों के बीच में भेजता हूँ, देखते हैं कि वो क्या सही मायने में तैयारी कर रहे हैं या फिर क्या कर रहे हैं। तो मुझे लगा कि अच्छे विद्यार्थी तैयारी कर रहे हैं, और इसीलिए मैंने शुरू में बताया कि आपका मुकाबला किससे है, आपको कितने प्रश्न सही करने हैं, आपको किन-किन यूनिट को कैसे ध्यान रखना है और फिर किन रचनाओं को विशेष तौर पर पढ़ के जाना है। इस पूरे वीडियो को बताने का मेरा उद्देश्य बनाने का यही था कि आप समय रहते अलर्ट हो जाएं।
क्योंकि आपके परफॉर्मेंस से हमारी परफॉर्मेंस भी जुड़ी रहती है और मनोबल भी जुड़ा रहता है। तो मैं तो बेघर बेघर बार मुसाफिर हूँ। उपरोक्त कथन किस कहानी से संबंधित है? एक टोकरी भर मिट्टी राही, उसने कहा था दुनिया का सबसे अनमोल रत्न। तो विकल्प तगड़े हैं, विकल्पों में कोई कमी नहीं, इसलिए आप देखेंगे कुछ न कुछ यहाँ पर कंफ्यूजन हुआ है। सही जवाब है दुनिया का सबसे अनमोल रत्न में इस अंश को लिया गया है। तो उम्मीद है कि इन प्रश्नों के बहाने आगे शेष दिनों में आपको तैयारी कैसे करनी है, आपके मनोबल को कैसे बना कर रखना है, अपनी मेहनत को जितना गुना आप बढ़ा सकें कैसे बढ़ाना है और किन किन सावधानियों को रखना है, हमने बता दिया। उम्मीद है कि ये हमारा प्रयास आप सभी को अच्छा लगा होगा और हर बार की तरह आप कमेंट्स जरूर करेंगे और जो भी चीज़ें बताई गई बारीकियां उनको आप ध्यान में रखेंगे। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।